Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 9.4 से क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। The number of mathematics books sold by a shopkeeper in 6 consecutive days is shown below. एक शॉपकीपर ने लगातार 6 दिन कितनी मैथ्स की बुक बेची हैं उसका डाटा यहाँ पे दे रखा है। यहाँ डेज दे रखे हैं, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, और कितनी कितनी बुक्स बिकी हैं इन इन दिनों में वो नीचे दे रखा है। नंबर ऑफ बुक सोल्ड, जैसे संडे को 65 मैथ्स की बुक सेल हुई हैं, मंडे को 40 बुक सेल हुई हैं। इसी तरह से लगातार, कॉन्सिक्यूटिव का मतलब होता है लगातार, तो ये लगातार ही तो आ रहे हैं, संडे के बाद मंडे, मंडे के बाद ट्यूसडे एंड सो ऑन। तो इन 6 दिनों में जितनी बुक्स बिकी हैं मैथ्स की वो यहाँ पे दे रखा है। Draw bar graph to represent the above information choosing the scale of your choice. अपनी चॉइस का एक स्केल चूज करके आप इस इंफॉर्मेशन को एक bargraph पे दिखाइए। चलिए सबसे पहले तो हम एक स्केल ही चूज कर लेते हैं। देखिए स्केल की चूजिंग होती है नंबर्स पे डिपेंड करता है। यहां मैं देख रहा हूं कि 40, 30, 50, 20, 70 और यहाँ पे 65 भी आ गया है। तो अगर मैं एक यूनिट को 10 के बराबर ले लेता हूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि 10 के टेबल्स तो यहाँ पे चल ही रहे हैं। तो स्केल लूंगा मैं यहाँ पे एक यूनिट को, ये जो ग्राफ शीट में यूज कर रहा हूं इसमें जो बॉक्स होता है एक बॉक्स, ये एक यूनिट बोला जाएगा। तो इस एक यूनिट की लेंथ को मैं 10 बुक्स के बराबर यहाँ पे ले लूंगा। अब बनाते हैं इसका bargraph. तो bargraph आपने फर्स्ट क्वेश्चन में भी मैंने बता दिया किन किन चीज़ों की आपको पहले तैयारी करनी होती है। ऐसे दो लाइन बनती हैं, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है और ये हो गई है वर्टिकल लाइन। हॉरिजॉन्टल लाइन पे यहाँ पे मैं डेज को दिखाऊंगा, तो ये मैंने डेज लिख लिया है, और वर्टिकल लाइन के ऊपर मेरे को लिखना होता है काउंटिंग। यहाँ पे क्या चीज़ें हैं, नंबर ऑफ बुक सोल्ड, इनकी ही तो काउंटिंग दे रखी है, और ये काउंटिंग मैं स्केल के हिसाब से लिखता हूँ। जैसे एक यूनिट को 10 बुक्स के बराबर लिया है तो यहाँ से स्टार्टिंग हो रही है काउंटिंग, तो ये तो जीरो हो गया। तो जो एक यूनिट है ना ऊपर की तरफ, ये 10 को दिखाएगा, और इससे ऊपर फिर एक और यूनिट 20 को, फिर एक और यूनिट 30 को, ऐसी 10 10 के गैप से ऊपर ही गिनती चलती जाएगी। तो अब बनाना शुरू करते हैं हम। पहला जो बार बनेगा वो संडे का बनेगा, और ये जो वर्टिकल लाइन है इससे एक यूनिट जगह खाली छोड़नी होती है। ऐसा नहीं है कि इससे चिपका के बार बना देते हैं। तो ये जगह यहाँ पे खाली छोड़ी जाएगी और यहाँ पे बनेगा संडे का बार। ये मैंने बेस बना दिया, जगह बना दी है। यहाँ संडे का बनेगा, फिर एक छोड़ के यहाँ मंडे का बनेगा, फिर एक छोड़ के इससे अगला, फिर एक छोड़ के इससे अगला, फिर एक छोड़ के इससे अगला, फिर एक छोड़ के इससे अगला। यानी जो बार्स होते हैं इनके बीच में भी उतना ही गैप रखा जाता है जितना कि बार की चौड़ाई होती है। तो संडे को है 65, संडे को 65 बुक्स सेल हुई हैं। तो ये बनेगा यहाँ पे संडे का बार और ये गिनती जाएगी ऊपर 65 तक। अब यहाँ लाइन जो है ये नंबर वाली, यहाँ देखिए 65 कहाँ पे आएगा, ये तो 60 है और ये 70 है। इस एक यूनिट के अंदर ये छोटे छोटे 10 बॉक्सेस बने होते हैं और इन पे ये जो थोड़ी एक बीच में बारीक लाइन होती है ना, ये 5 तक की होती है। यानी 60 से ऊपर मैं छोटा सा बॉक्स गिनूंगा तो 61 हो गया, फिर 62, 63, 64, 65 हो गया। 65 पे ये थोड़ी सी हल्की सी मोटी लाइन होती है। तो 70 के और 60 के बिल्कुल यहाँ सेंटर में 60 से छोटे छोटे 5 बॉक्स ऊपर ये होगा 65। इट मीन्स कि ये जो संडे का बाहर होगा ये मेरा यहाँ तक जाएगा, इसके सामने तक जहाँ मैंने ये ब्लू मार्क किया है, ये है 65। तो पहले तो ऐसे मार्क ही कर लेते हैं, उसके बाद स्केल से इसको इसके बेस तक जोड़ देते हैं। ये मैंने जोड़ दिया। और ये जो संडे लिखना है आपको, ये चाहे तो आप नीचे भी लिख सकते हैं अगर आपके पास जगह काफ़ी सारी हो। अगर नीचे जगह कम पड़ रही हो और नाम आपका बड़ा हो तो आप इसके अंदर भी लिख सकते हैं। तो मैं इसके अंदर ही लिख देता हूँ बड़ा बड़ा S U N D A Y. तो दिखते ही पता चलेगा कि ये संडे है और संडे को ये 65 तक हाइट जा रही है बाहर की। इट मीन्स संडे को 65 बुक्स की सेल हुई है। अब बनाते हैं मंडे का। तो मंडे को बुक्स की सेल हो रही है 40। तो पहले तो मैं 40 का मार्क देख लेता हूं। ये रहा 40 का मार्क और बार बनेगा मेरा यहां से एक छोड़ के, ये मैंने बेस ऑलरेडी बना रखा है, तो यहां छोड़ के यहां बनेगा। तो ये 40 का मार्क मैंने लगा लिया, मार्क लगा लिया। इसको लाइन तैयार करके नीचे बेस तक जोड़ देंगे। ये बन गई है 40 तक की हाइट और ये है मंडे। तो इसका नाम मैं इसके अंदर ही लिख देता हूँ बड़ा बड़ा M O N D A Y Monday. फिर तीसरा बार बनेगा इसके आगे एक बार की जगह खाली छोड़ के गैप यहाँ पे, बेस मैंने ऑलरेडी बना दिया है सबका। ट्यूसडे है, ट्यूसडे को 30 बुक्स की सेल हुई है, तो इस बार को 30 के हाइट तक ले जाना है। तो ये 10, ये 20, ये 30, देखिए 30 यहाँ हो गया, 30 पे मार्क लगा लिया, इसको जोड़ देते हैं नीचे तक।
और ये है ट्यूसडे का, तो इसका नाम लिख देते हैं अंदर T U E S D A Y Tuesday. Next है ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे। वेडनेसडे को 50 बुक्स की सेल हो रही है, तो बार बनेगा यहाँ पे, बेस मैंने बना रखा है अगला, तो 50 तक जाना है, 10 20 30 40 50, यहाँ हो जाएगा 50। ये आप यहाँ भी ना देखना चाहे तो यहीं से देख सकते हैं, क्योंकि ग्राफ कॉपी का यही फायदा होता है, इसमें जो यूनिट है वो साफ दिखती है, 1 2 3 4 5, तो 50 हो गया यहाँ पे। इसे जोड़ देते हैं नीचे तक तो ये बार तैयार हो जाएगा। और ये है वेडनेसडे का, तो नाम इसके अंदर ही लिख देंगे बड़ा बड़ा, W E D N E S D A Y Wednesday. Next बनेगा थर्सडे का, तो एक खाली छोड़ेंगे गैप और यहाँ पे थर्सडे का बनेगा। थर्सडे को बुक्स की सेल हो रही है 20, तो 20 तक चढ़ाना है इस बार को। ये 10 हो गया, ये 20 हो गया, ये मैंने 20 का मार्क लगा दिया और स्केल से नीचे तक इसे जोड़ देंगे तो इसका बार तैयार। और इसका नाम है Thursday, T H U R S D A Y Thursday. Next है फ्राइडे, एक गैप छोड़ेंगे, फ्राइडे का बार यहाँ बनेगा। फ्राइडे को 70 बुक्स की सेल हो रही है, तो यहीं से ऊपर तक 70 चलना है, 10 20 30 40 50 60 70, यहाँ पे है 70, यहाँ से भी मैच कर लीजिए, जब आप ऐसे सीधे जाओगे तो ये 70 हो गया। तो ये मैंने लगा लिया है 70 का मार्क और स्केल से इसको नीचे जोड़ देंगे। और ये है फ्राइडे। बस ये लास्ट बार था, लास्ट बार हमने बना दिया है। इसके अंदर कुछ क्वेश्चन तो है ही नहीं, कोई हमसे कोई क्वेश्चन वोश्चन तो पूछा नहीं है। स्केल भी इन्होंने कह दिया था कि आप अपनी मर्जी का ले लेना, तो हमने एक यूनिट को 10 के बराबर ले लिया था। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।